एक वीडियो में मैं आपको दिखाया था कि पासपोर्ट के लिए ओनलाइन कैसे अपलाइक किया जाता है इसका मैं आपको कम्प्लीट प्रसस बताया था और आज के वीडियो में मैं आपको देखाने वाला हूँ कि जब आप पासपोर्ट के लिए ओनलाइन अपलाइक कर देत पर आपको इस साय ने फूरा आपको यहां पर एड्रेस आ जाता है और यहां पर उसका पास्पोर्ट का जो भी है वो डिटेल से यहां पर आ जाता है तो मैं आपको यह पास्पोर्ट को मैं आपको इसको ओपन करके दिखाऊंगा कि यह पास्पोर्ट कैसा होता है और कि या था वो ECR प्सक्राइस एंग करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे सब्सक्राइब करने करें या लिधुर निया निया वीडियोट सब्सक्राइब या पर चलिये वीडियो को स्टार्ट करते हैं शॉट अप एंड़ सिट डाउं तो यहां पर आप देख रहे हैं कि जो मेरे हाथ में है यहां पर इसको आप पासपोर्ट यहां पर देख सकते हैं और यहां पर आप देख रहे हैं पासपोर्ट की यहां पर नंबर आता है और यह पासपोर्ट है तो मैं इसको आपको ओपन करके देखाने वाला हूँ लुक्रट करने के यहां पर देख रहे हैं यह हाथ में पास्पोट्र को सीमुशीट वह सेमुश्यक्राइए यह आप भठगते हैं भारत गन्राज इस तरीक आप पास्पोर्ड को में सकते हैं इसके बदी यहां पर हम नेक्स जाने के बदियाने के यहां प्रेंट का है यहां पर देख रहां क led to our the जुका है, यहाँ पर आजाता है. यहाँ पर आजाता है और यहां पर सिरियल नंबर आ जाता है जो है यहां पर आंप ढगेगा में वह country आपको यहां पर भीजा लगा इसके लिएगा मोहर लगेगा जो भी country मन जाएंगी वह को यहां पर भीजा लगेगा तो कुछी नेहां जाएंगी जिस तरीके से आपको पर हर पास्पूर्ट नमबर होता है इस क्या है लास से fronts में आएंके settlers path page यहां पर आप देख रहे हैं कि जो मेरा 플rent है मदर का नाम है इस तरीक है जहां पर पूरा address आ जाता है और यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर आपको मिल जाता है agree знаем check required मतलब यह जो है is er passport है जो ÖECR passport वह होता है जो नहीं परहिए लिक होते हैं उसका यह पासपोर्ट बनता है तो यह पासपोर्ट है सिफ यह पासपोर्ट को अदहार कार्ट के बेस पे आप यह पासपोर्ट बनवा सकते हैं सिप अधार कार्ट दीजेगा तो अधार कार्ट दीजेगा तो आपको यह passport बन जागा तो यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर आपको ECR passport यहां पर आपको मिल ला है और यहां पर आपको लिखा भी हुआ है जो परहे लिखे होते हैं उसको जो 10th का कम सकम सरिफिकेट लगता है तो उसको जो पासपोर्ट बनता है वो ECNR पासपोर्ट बनता है तो वो जो होता है यहां पर देख रहे हैं कि ECR passport है मतलब इगरिमेशन चेक रिक्वार्ड जो परहे लिखे होते हैं उसका ECNR passport बनता है मतलब ECNR का full firm होता है इगरिमेशन चेक रिक्वार्ड और यहां पर देख रहे हैं मतलब इगरिमेशन चेक रिक्वार्ड अगर आप इस passport से कहीं सफर करते हैं तो 18IC country है जहां पर जाने के लिए आपको इगरिमेशन लेने परते हैं और वो आपको एरपोट पर आपको इग पर ऐसे country है तो आपको वहां पर उस country में जाने के लिए पर्मिशन मिलेगा और फिर आप उस country में आप जा सकते हैं तो इस तरीके से यहां पर देख रहे हैं कि यहां पर है ECR passport और इसका पूरा यहां पर detail आयाता है तो इस तरीके से आप यहां पर देख रहे हैं कि जो पास सबास का सब्सक्राइब नहीं लिखा जो पाश्पोर्ट के यहांपे कुछ भी नहीं लिखा रहेगा तो उसके पर यहां पे कुछ भी नहीं होता है पुरा बलन्क होता है जो मैं आपको एक वीडियोchine कि कि ECR passport और ECNR passport क्या होता है उनने क्या differences होता है मैं उस पर जल्दी विडियो बनाने वाला हुँं। मैं उस पर जल्दी आएप काफि सारा कमेंट आया हुआ है और उसने पूछा गया है की ECNR passport क्या होता है और उनने क्या सब्सक्राइब कर लीजिए और इस तरीका नया नया वीडियोस पाहिए आप रोजाना